नमस्कार, छत्तीसगढ़ का नंबर वन बुलेटिन देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अवंतिका श्रीवास्तव। शुरुआत करेंगे छत्तीसगढ़ से मिल रही, कोरबा से मिल रही बड़ी खबर के साथ, जहां beo के नाम पर रिश्वतखोरी की जानकारी सामने आ रही है। beo के नाम पर क्लर्क घूस ले रहा था। शिक्षक से घूस लेते हुए क्लर्क हरिशरण यादव कैमरे में कैद हुआ है। रिश्वत लेने का वीडियो अब लगातार वायरल हो रहा है। रिश्वत लेने के बाद शिक्षक से क्लर्क की तरफ से कहा जा रहा था कि इसका हिस्सा beo साहब को देना होता है। संजय अग्रवाल हैं कोरबा के beo. हालांकि इस वायरल वीडियो को लेकर न्यूज़ अठारह अभी तक इसकी सत्यता की पुष्टि नहीं करता है। वायरल वीडियो है इसलिए कहा जा रहा है कि beo के नाम पर रिश्वतखोरी चल रही थी।
मोला दू सौ दे हे दिए लिहे लेवा तो मामला।
वो दो सौ दे दी।
मोला दू सौ दे हे दिए लिहे लेवा तो मामला।
तो ये वायरल वीडियो जो कि लगातार अब चर्चा का विषय बना हुआ, क्लर्क हरीश शरण यादव को आप देख पा रहे हैं इस तस्वीर में। exclusive तस्वीरें हैं आपकी टीवी स्क्रीन पर। हालांकि इसकी सत्यता की अभी तक पुष्टि नहीं हो पाई है। न्यूज़ अठारह इसकी सत्यता की पुष्टि नहीं करता है। ये कहते हुए क्लर्क हरिशरण नजर आते हैं कि beo साहब को इसका हिस्सा देना होता है और beo के नाम पर यहाँ रिश्वतखोरी की जा रही थी। अब वीडियो लगातार सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रहा है। संजय अग्रवाल कोरबा के beo हैं। लगातार इस तरह के मामले सामने आने के बाद से विभाग में हड़कंप की स्थिति भी। शिक्षक से घूस ले रहा क्लर्क हरिशरण यादव जो कि वीडियो में कैद हुआ है और ये वीडियो अब लगातार सोशल मीडिया पर वायरल होता हुआ है। इसका हिस्सा beo साहब को देना है। रिश्वत लेते हुए ये व्यक्ति यही बात दोहरा रहा है। हालांकि अभी तक तथ्य क्या है इस वीडियो के पीछे सामने नहीं आ पाए। सोशल मीडिया पर लगातार चर्चा का विषय बना हुआ है। रिश्वत लेने के बाद शिक्षक से ये बात क्लर्क की तरफ से कही जा रही थी कि beo साहब को भी हिस्सा भेजना होता है। तो आप देख रहे हैं वीडियो लगातार वायरल हो रहा है। हालांकि न्यूज़ अठारह इस वायरल वीडियो की पुष्टि नहीं करता है। ये अब जांच का विषय है कि क्या कुछ इस मामले में आगे कार्रवाई की जाएगी। तो कोरबा का ये पूरा मामला एक बार फिर से रिश्वतखोरी की जानकारी यहां से सामने आई है और beo के नाम पर क्लर्क की तरफ से रिश्वत मांगी गई। क्या कुछ तथ्य हैं इस घटना की हम समझ लेते हैं। हमारे सहयोगी अब्दुल हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं, उनका रुख कर लेते हैं। अब्दुल, क्या कुछ तथ्य अभी तक इस वीडियो के जरिए सामने आ पाए और क्या beo की तरफ से अभी तक कुछ कहा गया इस मामले पर?
जी, आपको बता दूं कि कोरबा खंड शिक्षा अधिकारी जो है beo और कार्यालय में जो पदस्थ है बाबू क्लर्क जो है उनके द्वारा जो है रिश्वत मांगी गई और वो कैमरे में भी कैद हो गए रिश्वत लेते हुए। और इसको लेकर न्यूज़ अठारह की टीम ने जब beo संजय अग्रवाल से भी इस मामले में जानकारी चाहिए और उनका पक्ष जानना चाहा तो वो कैमरे के सामने कुछ भी कहने से इनकार कर दिया। और इस पूरे मामले को लेकर जो है विभाग में हड़कंप की स्थिति है।
निश्चित ही, और ये भूमिका भी beo के अब कहीं ना कहीं सवालों के घेरे में देखना होगा क्या कुछ कार्रवाई होती है। बहुत शुक्रिया आपका अब्दुल जानकारी के लिए। जशपुर की ओर करेंगे। न्यूज़ अठारह की खबर का बड़ा असर हुआ है। जल संसाधन विभाग में हंगामे की स्थिति देखने को मिली थी। ऑफिस में शराब पीकर डेटा एंट्री ऑपरेटर हंगामा यहां पर कर रहा था और इससे ये सब करना अब महंगा पड़ा है। कृष्ण राम निलंबित किया जा चुका है। न्यूज़ अठारह ने कल ही प्रमुखता से खबर दिखाई थी और लगातार इस ओर अधिकारियों का ध्यान खींचने की कोशिश की मुहिम के साथ हम आगे बढ़ रहे थे और इस न्यूज़ अठारह की खबर का इंपैक्ट भी देखने को मिला है। कार्यपालन अभियंता ने निलंबन की कार्रवाई की है। साथ ही वीडियो भी आपको दिखा रहे हैं जो कि इस घटना का वायरल हो रहा था। डेटा एंट्री ऑपरेटर जो कि यहां पर पहुंचा, अधिकारियों की मौजूदगी में शराब पीकर लगातार हंगामा कर रहा था।
औकात ज़्यादा नहीं दिखा रहे।
और अब खबर राजधानी रायपुर से सामने आ रही है। तालाब में डूबने से दो बच्चों की मौत हो चुकी है। तालाब में डूबने से दो सगे भाइयों की मौत की ये जानकारी। उरला के लटर्रा की पूरी घटना है। पुलिस ने बच्चों के शवों को निकाल लिया है बाहर। सुबह तालाब में नहाने के लिए दोनों बच्चे गए थे, लेकिन काफी लंबे समय तक जब उनकी जानकारी नहीं लगी तो पुलिस को सूचित किया गया परिजनों की तरफ से। पुलिस जैसे ही छानबीन के लिए यहां पर पहुंची तो ये पाया कि दोनों सगे भाई पानी में डूब गए हैं और डूबने से उनकी मौत होना सामने आया है। बताया जा रहा है कि शवों को बाहर निकाल लिया गया, पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। राजधानी रायपुर का एक बार फिर से जिक्र करेंगे, जहां सट्टेबाजों पर पुलिस ने शिकंजा कसा है। इंटरस्टेट सट्टा संचालकों पर पुलिस की तरफ से बड़ी कार्रवाई। राजधानी से तीन सट्टेबाज गिरफ्तार हुए हैं। चौदह मोबाइल, दो लैपटॉप और दो लाख अस्सी हजार रुपए इनके हवाले से जब्त किए गए। महाराष्ट्र, हैदराबाद, छत्तीसगढ़ से सट्टे का संचालन किया जा रहा था। तार काफी लंबे हैं। लकी बुक डॉट कॉम और James seven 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 app से संचालित हो रहा था ये सब। ऑडियो मिक्सर मशीन भी जब्त की जाती है। और अब बात करेंगे दंतेवाड़ा की खबर की, जहां नशे के कारोबारियों पर पुलिस ने शिकंजा कसा है। पुलिस ने इकसठ किलो गांजा बरामद किया है। गांजे के साथ तीन आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं। ओडिशा से बीजापुर की ओर ये गांजा ले जाया जा रहा था। मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने फौरन कार्रवाई को अंजाम दिया। जब्त गांजे की कीमत करीब नौ लाख रुपए आंकी गई है। तो दंतेवाड़ा के कुआकोंडा पुलिस की बड़ी कार्रवाई, आशंका के तौर पर नौ लाख रुपए इसकी कीमत हो सकती है। बड़ी कार्रवाई पुलिस की तरफ से, तस्कर भी पुलिस गिरफ्त में।
और उधर कांकेर से भी इसी तरह की खबर है। गांजा और नशीली दवाई बरामद की जा चुकी है। पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया इस पूरे मामले को लेकर। मुखबिर की तरफ से यहां पर भी पुलिस को सूचित किया गया। उसके बाद पुलिस ने फौरन कार्रवाई की। घर के सामने गांजे और नशीली दवाई की बिक्री खुलेआम आरोपी कर रहे थे। फौरन पुलिस ने शिकंजा कसा।
मुखबिर की सूचना पर ये उमा शंकर श्रीवास्तव अमापारा कांकेर के कब्जे से दो सौ नौ पैकेट में भरा हुआ दो किलोग्राम गांजा बरामद किया गया है। आरोपी के विरुद्ध एन डी पी एस act की कार्रवाई की गई है। साथ ही ये आरोपी जो है जिला बदर भी घोषित किया गया था, जिसकी अवधि अभी समाप्त नहीं हुई थी, तो उस पर जो छत्तीसगढ़ राज्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत भी कार्रवाई कर न्यायिक रिमांड पर जेल भेजा गया है।
और उधर छत्तीसगढ़ का एक और बड़ा मुद्दा, पंद्रह मई से छत्तीसगढ़ के पटवारी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं। पटवारियों के हड़ताल पर चले जाने से राजस्व संबंधी काम राज्य में ठप पड़े हुए। राजस्व विभाग के अति आवश्यक कार्यों में बाधा को देखते हुए राज्य सरकार ने हड़ताल पर एस्मा लगाया। बुधवार को राज्य सरकार के गृह विभाग ने अधिसूचना भी जारी की, लेकिन इसके बाद भी पटवारी संघ की हड़ताल लगातार चल रही है। एस्मा लगाए जाने से नाराज पटवारी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। आदेश की कॉपी भी जला दी। तस्वीरें आप देखिए प्रदर्शन की। मांगे पूरी नहीं होने तक हड़ताल जारी रखने का ऐलान कर दिया।
विगत चौबीस दिनों से राजस्व पटवारी जो है वो हड़ताल पर हैं और राज्य सरकार के द्वारा पटवारियों के हड़ताल के खिलाफ एस्मा लगाया गया है और इस संबंध में बीते दिनों राज्य सरकार के गृह विभाग की ओर से अधिसूचना भी जारी की गई थी, लेकिन इसके बाद भी राजस्व पटवारी जो हड़ताल पर हैं, इस वक्त हमारे साथ राजस्व पटवारी संघ के अध्यक्ष मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। तो एस्मा लगाने के बाद भी आप लोग हड़ताल पर हैं, आगे आप लोगों की और क्या रणनीति रहेगी?
जाहिर सी बात है, हम आंदोलन का रुख तेज करेंगे। आपको मैं बताना चाहूँगा, सरकार ने एस्मा जरूर लगाया है, मगर उसकी कॉपी हमको आज तक नहीं भिजवाए हैं। एक बात। दूसरी बात, एस्मा लगाने से पहले उन्होंने किसी प्रकार नोटिस भी नहीं भेजा, जबकि हमने बातचीत का रास्ता हमेशा खोल के रखा है। हम शासन से अभी भी चाहेंगे कि आएँ, बातचीत करें हमसे, और अगर नहीं करते तो आंदोलन तो जारी रहेगा। जब तक हमारी आठों मांग पूरी नहीं हो जाती हम आंदोलन पर डटे रहेंगे। अब शासन चाहे एस्मा लगाए, जेल में भरे, फांसी चढ़ाए या जैसा जो करना चाहे, जितने रूप से प्रताड़ित कर सकते कर ले, हम पीछे हटने वाले नहीं हैं।
हर जिले में विगत चौबीस दिनों से आप लोगों का हड़ताल जो है वो जारी है और जिससे राजस्व विभाग के सारे काम भी जो है वो ठप हैं, आम जनता को भी परेशानियां हो रही है।
बिल्कुल बिल्कुल आम जनता को भी परेशानी हो रही है। तो हम लोग आज पच्चीसवां दिन है हड़ताल का। सरकार की तरफ से कोई आ, कोई निमंत्रण आमंत्रण या चर्चा के लिए बुलावा नहीं आया है। और हमारे विभाग से जितने भी संबंधित काम हैं, जो अन्य विभाग भी हमसे जो जुड़े हुए हैं, उनका भी काम ठप है।
देखिए, वेतन विसंगति।
विधानसभा चुनाव को लेकर congress लगातार कार्यकर्ताओं में जोश और उत्साह भर रही है। बस्तर, बिलासपुर और अब दुर्ग संभाग में congress ने सम्मेलन किया। पार्टी कार्यकर्ताओं को रिचार्ज करने का काम बड़े नेता कर रहे हैं। संभागीय सम्मेलन को सीएम भूपेश बघेल और प्रदेश प्रभारी कुमारी शैलजा ने भी संबोधित किया। पीसीसी चीफ मोहन मरकाम मौजूद रहे। विधानसभा अध्यक्ष चरणदास महंत ने कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को संबोधित किया। चुनाव के लिए कार्यकर्ताओं को टिप्स दिए हैं। विधानसभा लोकसभा चुनाव के लिए अभी से ही जुट जाने का आह्वान। कुमारी शैलजा ने कहा कि दुर्ग संभाग की बीस में से बीस सीटें जीतने का लक्ष्य और इसी पर काम करना है।
संभाग से मैं आता हूं और इस संभागीय सम्मेलन को संबोधित करने आदरणीय शैलजा जी, आदरणीय मोहन जी, आदरणीय चरण दास महंत जी जो हमारे विधानसभा के अध्यक्ष हैं वो पधारे। मैं उनका हृदय से आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने पूरा समय इस कार्यकर्ता सम्मेलन में दिया और निर्देश भी दिए और जानकारियां भी ली। इसके लिए मैं उनके प्रति आभार व्यक्त करता हूं।
हमारे कार्यकर्ता जमीन पर कार्य करते हैं। पिछली बार भी उन्होंने इतनी मेहनत की, हमारी सरकार बनी। और अगर हम दुर्ग संभाग की बात करें तो यहाँ से मुख्यमंत्री खुद हैं और यहाँ का कार्यकर्ता पूरे जोश में है, यहाँ काम किया है। पहले भी हमें बीस में से सत्रह फिर अठारह सीटें यहाँ से जीत कर दी हैं। और आने वाले समय में, क्योंकि न केवल दुर्ग संभाग में लेकिन पूरे राज्य में जिस प्रकार से हमारी सरकार ने कार्य किया है बघेल जी के नेतृत्व में, हम पूरे विश्वास के साथ कह सकते हैं कि पूरे प्रदेश की जनता हमारे साथ है।
तो प्रभारी कुमारी शैलजा को आपने सुना, बीस में से बीस सीटें जीतने का टारगेट निर्धारित किया है। आप कैसे क्रियान्वित किया जाएगा, कार्यकर्ताओं में किस तरह के टिप्स बांटे गए, ये भी हम समझ लेते हैं। सहयोगी मिथिलेश हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं। मिथिलेश, चुनावी मोड में पूरी तरह से congress और सीधे तौर पर अब ये स्पष्ट कर दिया कि बीसों में से बीस सीटें ही चाहिए। कैसे काम करेंगे कार्यकर्ता, क्या कुछ टिप्स हैं, विस्तार से चर्चा।
देखिए, निश्चित रूप से आज दुर्ग का संभागीय सम्मेलन था और यहाँ पर कार्यकर्ताओं को वो टिप्स दिए गए कि किस तरह से आगामी जो विधानसभा के चुनाव होंगे उसके बाद में लोकसभा का चुनाव होगा तो कैसे उनको कार्य करना है, किस तरह से सोशल मीडिया का उपयोग करना है, किस तरह से युवाओं को काम करना है। तो ऐसे तमाम सारे टिप्स जो दिए गए हैं। आज ये बताया गया है कि किस तरह से जो केंद्र सरकार की विफलता है, किस तरह से महंगाई को लेकर लोग परेशान है, इसको बताया जाए। साथ ही जो राज्य सरकार द्वारा जो जन कल्याणकारी योजनाएं चलाई जा रही है उनको लोगों को बताएं और लोगों के बीच में पहुंचे। और इस तरह से आज कुमारी शैलजा और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि आज जो दुर्ग संभाग की जो बीस सीटें आती है, बीसों की बीस सीट जीतने का उनका लक्ष्य है और वो जरूर जीतेंगे, क्योंकि सरकार ने न सिर्फ दुर्ग बल्कि कई संपूर्ण प्रदेश में हर क्षेत्रों में काम करवाए हैं और यही जीत का आधार होगा। तो आज दुर्ग संभागीय सम्मेलन में कार्यकर्ताओं को पूरी तरह से चार्ज किया गया है और उनको पूरी तरह से ये कहा गया है कि अब जो चुनाव का वक्त आ गया है, अब वे तैयारियों में जुट जाएं और सीधे लोगों के बीच में पहुंचे, ताकि न सिर्फ हम दुर्ग जिला बल्कि संपूर्ण संभाग और संपूर्ण प्रदेश को जीत सके।
हम्म
तो संभाग की बात की जाए तो संपूर्ण बीस सीटों को जीतने के साथ ही जो प्रदेश की जो सभी सीटें भी जीतने का दावा कर रहे हैं।
जी
उनका ये कहना है कि जिस तरह से पिछला जो प्रदर्शन रहा है वो काफी अच्छा रहा था, वही प्रदर्शन इस बार भी रहेगा और congress इस बार जीत हासिल करेगी।
हम्म बिल्कुल, चलिए देखना होगा आगे क्या कुछ होता है। बहुत शुक्रिया आपको मिथिलेश इस पूरी जानकारी के लिए। तो आप देख रहे हैं विधानसभा चुनाव को लेकर congress ने अपनी कमर कस ली है। congress प्रदेश प्रभारी कुमारी शैलजा ने चुनाव से पहले मंत्री से रिपोर्ट कार्ड मांगा है। मंत्रियों से साढ़े चार साल के कामकाज को लेकर रिपोर्ट मांगी गई है और इसके साथ ही विकास और कामकाज को लेकर क्या कुछ किया है ये भी जवाब पेश करना है। विधानसभा क्षेत्र और मैदानी लड़ाई में मंत्रियों के परफॉर्मेंस का ब्यौरा मांगा गया। मीडिया और सोशल मीडिया की जानकारी भी मांगी गई है। कुमारी शैलजा मंत्री के परफॉर्मेंस का आकलन करेंगे और इस मामले पर सी एम भूपेश बघेल ने कहा है कि मंत्री और विधायकों के साथ बैठक हुई, प्रदेश प्रभारी का काम ही रिपोर्ट लेना है। चुनाव के मद्देनजर इस तरह की कवायद होती है। और bjp दूसरी तरफ congress पर निशाना साध रही है। पूर्व सी एम रमन सिंह ने कहा कि मंत्रियों का रिपोर्ट कार्ड नहीं बल्कि मुख्यमंत्री का रिपोर्ट कार्ड चाहिए।
नाराजगी नहीं है, अधिकांश विधायकों के रिपोर्ट कार्ड बहुत अच्छे हैं। किसी किसी विधायक के कुछ कमजोरी है तो चार महीना भी समय है और उसके बाद पार्टी तय करेगी, हाईकमान तय करती है, सारे हम लोग रिपोर्ट देंगे। शैलजा जी यहाँ लगातार हैं, वो हर विधानसभा जा रही हैं, हर जिले, हर संभाग, हर विधानसभा में जाएंगे, तो वो सब चीज़ें वो देखेंगे। सर्वे भी होगा, ब्लॉक अध्यक्ष, जिला अध्यक्ष, फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन सबके व्यू ले जाएंगे और उसके बाद फिर
बड़े सोच समझ कर किया जाता है। पिछली बार भी किया और यही कारण था कि हमारी अड़सठ अड़सठ सीटें हम जीते थे और इस बार फिर सभी लोग मिलकर बैठकर पूरे सर्वे भी किए जाते हैं, सबका एक एक एम एल ए का आकलन किया जाता है, उसके कार्य का, ज़मीन पर क्या काम हो रहा है। और हमारा प्रयास होगा कि हम विनेबिलिटी को देखें और congress के प्रति निष्ठा को देखें और उन्हीं।
अरे रिपोर्ट कार्ड देखना है तो मंत्रियों की क्यों मांगते हैं, मुख्यमंत्री का देखे ना। पांच साल में क्या रिपोर्ट कार्ड मुख्यमंत्री का होता है भैया कि कितने सड़क बने, कितने पुल बने, कितने स्कूल बने, कितने अस्पताल बने, कितने इंफ्रास्ट्रक्चर में खर्च हुआ, पावर सेक्टर में कितना इन्वेस्टमेंट हुआ। ये यदि परफॉर्मेंस नील है तो मुख्यमंत्री के परफॉर्मेंस के आधार पर विधायक और मंत्रियों की हालत और खराब।
साथ ही साथ छत्तीसगढ़ में केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने भी congress को चुनौती दी है। उनकी चुनौती को खुद सीएम भूपेश बघेल ने मान भी लिया है। मामला फसलों की एम एस पी यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य से जुड़ा हुआ है। केंद्र सरकार ने कई खरीफ फसलों की एम एस पी बढ़ाई है, लेकिन congress इसे ऊंट के मुंह में जीरा बताती है। इसी को लेकर गिरिराज सिंह ने congress को एम एस पी पर डिबेट की चुनौती दी थी। जवाब में सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि बताएं कि किस मंच पर डिबेट करनी है, डिबेट के लिए बिल्कुल तैयार है।
उनको पता नहीं है, अगर है हिम्मत तो डिबेट कर लें कि उनके नौ साल और मोदी के नौ साल में एम एस पी किसका कितना बढ़ा है। अगर हिम्मत है तो माफी मांगने के लिए तैयार रहें। भारत सरकार ने दो हज़ार चौदह के एम एस पी से तीन गुना, दो गुना, चार गुना बढ़ाया है दलहन तिलहन, जो इन्होंने कभी दिया नहीं। ये क्या बोलेंगे?
बिल्कुल उस चुनौती स्वीकार करते हैं। किस मंच में आना चाहते हैं बता दें। यू पी ए सरकार में कितने धान का भाव बढ़ा और एन डी ए सरकार में कितने भाव बढ़ा। दस साल उनके भी हो रहे हैं, दस साल हमारे भी थे, उसमें कितना परसेंट एम एस पी बढ़ा और इस समय कितना बढ़ा, ये हम बात करने के तैयार हैं। उस समय डीजल के भाव क्या थे और इस समय क्या है डीजल पेट्रोल के। बिल्कुल जिस मंच में आना चाहे हमारा कोई भी कार्यकर्ता बैठ के उससे बहस कर लेगा, कोई भी किसान बात कर लेगा।
धर्मांतरण और लव जिहाद को लेकर भी केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने बड़ा बयान दिया है। कहा है कि छत्तीसगढ़ के कोंडागांव जिले में भारत के अंदर भारत को समाप्त करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय साजिश चल रही है, सनातनियों को खत्म करने की साजिश है, पूरा नहीं होने दिया जाएगा इस साजिश को। इसके साथ ही बस्तर में धर्मांतरण को लेकर भी निशाना साधा। गिरिराज सिंह ने यह भी कहा है कि प्रदेश में रमन सिंह की अगर सरकार आती है तो धर्मांतरण रोकने के लिए कानून बनाएंगे।
भारत के अंदर भारत को समाप्त करने के लिए ये अंतर्राष्ट्रीय साजिश चल रहा है। एक तरफ तो आपने यहाँ देखा बस्तर में चर्चों के माध्यम से, आप जिस दामोह की बात कर रहे हैं, जिस मराठा महाराष्ट्र में देखा, ये भारत के सनातनियों को एक तरह से खत्म करके भारत को कब्जा करने की कोशिश है और ये न भारत कबूल करेगा। मराठा कभी बाबर और औरंगजेब को नहीं कबूल करेगा, देश कभी कबूल नहीं करेगा। और ये आदिवासी समाज को जिस ढंग से क्रिश्चियन बनाने का काम किया जा रहा है, ये दोनों हमारे देश को खोखला करने वाला है। दोनों के खिलाफ हमारी लड़ाई जारी है। सिंह की सरकार आएगी, धर्मांतरण के लिए कानून बनाएगी रोकने के लिए।
और अब देखिए पच्चीस सेकंड में खबर। राजनांदगांव में रमन सिंह ने प्रदेश सरकार पर साधा निशाना, कहा प्रदेश की congress सरकार से सभी वर्ग परेशान, सरकार के खिलाफ प्रदेश में चलाएंगे अभियान। लव जिहाद धर्मांतरण पर बोले केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह, सनातन धर्म को खत्म करने की अंतर्राष्ट्रीय साजिश, इस साजिश को किसी भी तरह से करेंगे नाकाम। सी एम बघेल ने केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के बयान पर किया पलटवार, कहा रमन सिंह के समय जितने चर्च बने उन्हें गिन ले, पंद्रह सालों में जितना धर्मांतरण हुआ उतना कभी नहीं हुआ। दुर्ग में congress का संभागीय सम्मेलन, सम्मेलन को सी एम भूपेश बघेल ने किया संबोधित, चुनाव के मद्देनजर कार्यकर्ताओं को दिए गए टिप्स। छत्तीसगढ़ congress प्रभारी कुमारी शैलजा ने मंत्रियों से मांगी चार साल के कार्यकाल की रिपोर्ट, विधानसभा क्षेत्र और मैदानी लड़ाई में परफॉर्मेंस का मांगा ब्यौरा। कुमारी शैलजा का मंत्रियों से रिपोर्ट कार्ड मांगने पर bjp ने साधा निशाना, पूर्व सी एम रमन सिंह ने कहा मंत्रियों का नहीं मुख्यमंत्री का रिपोर्ट मांगे। धमतरी में व्यापारी से चार लाख की उगाही की कोशिश, व्यापारी के घर पर्चा फेंक कर दी हमले की धमकी, साइबर सेल ने आरोपी को रायपुर से पकड़ा। मनेन्द्रगढ़ में परिवार ने लगाई इच्छा मृत्यु की गुहार, कलेक्टर से लगाई इच्छा मृत्यु की मांग, प्रशासन पर प्रताड़ना करने का आरोप। पटवारियों की हड़ताल पर एस्मा लगाने का नहीं दिखा असर, पटवारियों ने जलाई एस्मा की कॉपी, पंद्रह मई से हड़ताल पर पटवारी संघ। दंतेवाड़ा में नशे के कारोबारियों पर पुलिस का शिकंजा, पुलिस ने इकसठ किलो गांजे के साथ तीन आरोपियों को किया गिरफ्तार। कोरबा में beo के नाम पर क्लर्क ने ली घूस, रिश्वत लेने के बाद शिक्षक से बोला क्लर्क beo साहब को देना होता है हिस्सा। रायपुर में तालाब में डूबने से दो सगे भाइयों की मौत, पुलिस ने शवों को निकाला बाहर, उरला के लटर्रा की घटना। रायगढ़ में रोजगार के लिए प्रदर्शन, प्लांट के गेट पर ग्रामीणों ने किया प्रदर्शन, वेस्ट पावर प्लांट में की रोजगार की मांग। कांकेर में नशीली दवाइयां बेचने वाला गिरफ्तार, घर के पास बेच रहा था नशीली दवाएं, मौके से गांजा और नशीली दवाएं जब्त। कवर्धा में गौ तस्करों को ग्रामीणों ने पकड़ा, ट्रक में मवेशी भरकर ले जा रहे थे कत्लखाने, ग्रामीणों ने पचास किलोमीटर तक किया पीछा। बलरामपुर में एस डी एम पर लगा दुर्व्यवहार का आरोप, मितानिन स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं ने लगाए आरोप, एस डी एम का आरोपों से इनकार। कोरबा में ट्रैफिक व्यवस्था बदहाल, सड़कों पर पार्किंग बनी बड़ी समस्या, ट्रैफिक जाम से बढ़े प्रदूषण और गंदगी की समस्या। अंबिकापुर में डैम में डूबने से चौदह वर्षीय नाबालिग की मौत, पुलिस ने नाबालिग के शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया, घटना की जानकारी से गांव में पसरा मातम। बुलेटिन में इतना ही, आप देखते रहिए न्यूज़ एटीन।